नमस्कार दोस्तों स्वागद आप सभी का क्रिशनरेक्ट चैनल में और आज के इस वीडियो में हम बात करने आले हैं कि जब भी अपना फोन हैंग हो तो क्या करें और अपना फोन हैंग ना हो इसके लिए हम क्या क्या करें तो दोस्तों वीडियो काफी देखते रहें ना क्योंकि आप एंड तक देखो गें तो यह आपको वीडियो प dobrைतरीके से संझेगा और आपका फोन आएंग नहीं होगा शो दोस्तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और अगर अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए क्रिष्णाटेक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए शो दोस्तो यहाँ पर हमें सबसे बहले Settings में चले जाना है और Settings में जाने के बात अभी हमें कुछ इसांटरफिस दीखाई देगा फीर दोस्तो यहाँ पर हमें जाना है यहाँ पर Software Updates में यहाँ पर Software Updates में चला जाता हूँ यहाँ पर हमेंपता चलेगा Detecting और जब भी हमारा Software Update अविलेबल होगा यहां पर आप देशकते हैं मेरा सोफ्टważ पहले से अपदेट है यहां पर मुझे आ रहा है और जब हमारा सॉफट miracle Carniegar का ओप्शन यहीगा तब हमने अपडेट कर देना है क्युक्छ कि मिल Skillshare organization आपडेट में होता तो हमारा फोन हैंगी होता है इसलिए हमें हमारा software up to date रखना है और latest version होना चाहिए सो दोस्तों यहापे हमें अभी accounts and sync पे चले जाना है और इसपे टैप करते ही हमें कुछ ऐसे interface दिखाई देगा सो दोस्तों जब हमारा यहापे हमें दिखाई देगा कि account auto sync data तो हमें इस पे टैप करके इसको off कर देना है क्योंकि दोस्तों जब हमारा यह on होता है तो इसे एक phone मतलब की एक app से दूसरे app तक हमारा data transfer होता ही रहता है और इसे हमारा data भी काफी चला जाता है और हमारा phone hang करने के भी काफी chance सो जाते है और हमारा phone hang होता है सो दोस्तों और एक में सेटिंग बता देता हो आपको फिर से आपे सॉफ्ट्वेर अपडेट पे जाना है और सॉफ्ट्वेर अपडेट पे आपे सेटिंग पे टैप करना है और यहां पे हमें और आटो अपडेट ओवरनाइट यहाँ पर अगर यह हमारा ऑन रहेंगा तो हमें इसको ओफ कर देना है क्योंकि यह जब भी ओन रहता है तब हमारा काफी डाटा चला जाता है और हमारा फोन हैंग बहुत होता है क्योंकि जब यह यह ओन होता है तो इसे हमारे फोन में डाटा भी जाता है और हमारे फोन हैंग भी काफे होता है और दोस्तो जब हमें यहाँ पे नेट की आवशक्ता नहीं होगी तो भी हमें यहाँ पे नेट आफ कर देना है क्योंकि जब net से पोन हेंग होता है क्योंकि ज्यादा देर तक हम net on रखते हैं तो हमारा फोन हेंग होता है फिर दोस्तों यहाँ पर मैं और एक settings आपको बता देता हूँ यहां पे हमें जाना है Play Store पे – और पे प्ले श्टूर पे जाता ही हमें कुछ ऐसी एंटर्फिशू दिखागी देगा फिर हमें यहां पे यह वाले 3 १ॉपशन को और अभी हमें यहापी twooda הosal उपर कर लेना है और यहापी setting पर टैप कर देना है जेटिंग पर करने के बाद अभी यहापी हमें third वाला option दिखाए देगा auto update apps तो इसं पे यहापी دो तैप कर देना है यहाप्ए हमें don't auto update apps कर देना है क्यूंकि जब भी एप्स-開ब और उपडेट रखते है आधे से गहमारे करी ज भी वहर फोन में नेकशनारिने ज्वी की unfी भी आपKayचि हे जो भी अप हो गया वह सब आपडेट भी इसलिए हमै को सुझा रखाली हम्हीन हैं को कि उससे हमारा फोन भी काफि हैंग होता है िस पे डन कर देना है और यहां पर autoplay videos यह भी है इसे भी हमें don't autoplay videos कर देना है क्योंकि इसे भी हमारा phone hang होता है और जो जो problem से हमारा phone hang होता है हमें वो नहीं होने देना फिर यहां पर दोस्तों और एक setting में आपको बताने वाला हूँ तो फिर दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है कि जो भी हमारे phone में pre-installed apps होगे या फिर installed apps होगे जो हमें नहीं मतलब जो हम use नहीं करते हम कभी उसका use नहीं करते फिर भी हमारे phone में होगे तो हमें simply वो app पे चले जाना है जैसे कि यहाँ पे मुझे यह play music है एप information पे चले जाना है और फिर हमें कुछ आशे इंटरफेश दिखाई देगा तो दोस्तों फिर हमें आप इसे uninstall कर देना है या फिर full stop कर देना है तो मैं इसे uninstall कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसकी जरूर ही नहीं है और यहाँ पे मैंने इसको uninstall कर दिया है क्योंकि वो मुझे नहीं चाहिए था तो दोस्तों ऐसे ही एप काफी सारे होते यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते गेम सेंटर है ऐसे काफी सारे एप्स होगे तो उन एप्स की हमें हम उन एप्स को यूज ही नहीं करते फिर भी हमारे फोन में देते और अगर वो और डिलिट नहीं होगे तो हमें उसे डिशेबल कर देना है इस यह मेंने पहले से डिशेबल कर दिया है और यहाँ पे हमें स्टोरेज उसेज पे जाना है यहाँ पे हमें क्लियर चेज पे टैप कर देना है और clear data पे tap कर देना है तो इसे जो भी हमारे phone का data होगा जो ये apps में होगा तो वो सब चला जाएगा और इसे क्या होगा कि जब भी इन से हमारा phone काफी हैंग होता है तो इसे हमारा phone हैंग नहीं होगा क्योंकि जब भी system पे ज़्यादा लोड होता है तो हमारा फोन हैंग होता है तो यह कुछ आज के वीडियो में इतना ही वीडियो पास्ट आओ तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए